So hey welcome guys. So today we are going to talk about Motorola G82. So let's get started. First we will talk about कि फ़ोन कितना मोटा है। 7.9 mm का है, जो काफ़ी ठीक ठाक है। अब बात करते हैं फ़ोन के बॉक्स में हमें कौन सा मसाला दिया गया है। Phone charger, cable, C A U S B type C to A cable है, ट्रांसपेरेंट कवर है, प्रॉपर्टी पेपर्स है जो काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं बॉक्स में, सिम कार्ड टूल है। बात करते हैं फ़ोन के डिस्प्ले के बारे में। 6.55 इंच वाला full H D plus 10 bit plastic OLED display है। Supports up to 1 billion colours. 120 hertz refresh rate है। बीस हज़ार के नीचे 120 हर्ट्ज दे रहा है मोटोरोला, वो भी पी ओलेड। काफ़ी अच्छी बात है ये। टच सैम्पलिंग रेट जो है वो 360 हर्ट्ज का है। प्रोसेसर है Qualcomm Snapdragon 695 which does not support 4K video recording. तो 4K अगर आपको इम्पोर्टेंट है तो इस फ़ोन को आप tata bye bye good bye बोल सकते हो। सिक्स नैनोमीटर पे बेस्ड है। अंतुतु स्कोर जो है वो फोर लाख टेन थाउजेंड है। अब बात करते हैं रैम एंड रोम के बारे में। L P D D R four X RAM, U M P C, U N M C P storage and जो वेरिएंट्स है वो फ़ोन में वो सिक्स वन ट्वेंटी एट है और एट वन ट्वेंटी एट है। सिक्स वन ट्वेंटी एट आपको आराम से उन्नीस बीस तक मिल जाएगा और जो एट वन ट्वेंटी एट है वो बीस इक्कीस तक मिल जाएगा। बैटरी है फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी और thirty three watt turbo charger. O S के बारे में बात करते हैं। Out of the box Android 12 के साथ आता है, जो काफ़ी अच्छी बात है। माई you x है मोटोरोला का और जो सिक्योरिटी है वो थिंक शील्ड की है, मतलब आप आपके फ़ोन को काफ़ी सिक्योर्ड रख सकते हो। अब हम बात करेंगे सेंसर्स के बारे में। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, जो काफ़ी अच्छी बात नहीं है। फिंगरप्रिंट सेंसर देना चाहिए था। Vivo T one forty four what है, उसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, इसमें एमोलेड डिस्प्ले है, फिर भी नहीं दिया है। काफ़ी बुरी बात है ये। फेस अनलॉक है एंड ऑल सेंसर्स है।
बात कर लेते हैं मल्टीमीडिया के बारे में। फ़ोन में हमें दिए गए हैं dual stereo speakers, Dolby Atmos supported, Snapdragon sound also supports. Snapdragon sound का भी सपोर्ट है। इसे स्नैपड्रैगन साउंड या क्वालकॉम साउंड भी बोलते हैं। अब बात कर लेते हैं कनेक्टिविटी के बारे में। Dual band wifi, four G VoLTE है, वाईफाई कॉलिंग का सपोर्ट है, ब्लूटूथ 5.1 है, एनएफसी भी है, 5G के 13 बैंड से जो कंपनी को देने में शर्म आती है, लेकिन इसने मोटोरोला ने दिए हैं क्योंकि उन्हें शर्म नहीं आती। कैमरा के बारे में बात कर लेते हैं। 50 मेगापिक्सल का ओ I S camera, ये पे आई थिंक पहला फ़ोन होगा ट्वेंटी थाउजेंड के नीचे जो ओ I S के साथ आता है। हालांकि ठीक ठाक वर्क करता है, लेकिन इतना भी एक्सट्रीमली गुड नहीं वर्क करता। और 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड है, एफ टू पॉइंट टू एपर्चर वाला, 2 मेगापिक्सल का वही अपना यूजलेस कैमरा। सेल्फी 16 मेगापिक्सल की है। आई थिंक इसे अपग्रेड कर देना चाहिए 32 मेगापिक्सल पे। सेल्फी जो है वो एफ टू पॉइंट टू अपर्चर की है। वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है ये फ़ोन बैक कैमरा से टेन एटी पी थर्टी और सिक्सटी एफ पी एस। अच्छा है कि sixty F P S at least दिया गया है। Ten eighty P thirty F P S है फ्रंट कैमरा में। 50 अब प्रोसेसर के बारे में बात कर लेते हैं। Snapdragon six ninety five five G, but I had tell you it does not support four K video recorded recording. Phone में है आईपी रेटिंग जो इस प्राइस पॉइंट पे कभी मिलने मिलती ही नहीं है। जो आपको अब अगर आप बारिश में कॉल कर रहे हो किसी को तब आपका काम चल जाएगा, लेकिन पानी में गिरा तो ज़्यादा देर टिक नहीं पाएगा। वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट है, कैमरा टू एपीआई का सपोर्ट है। मतलब ने आप वीडियोस अच्छे खासे देख सकते हो नेटफ्लिक्स पे। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो जो है ना वो फ्रेश लगी हो, कमाल कमाल की लगी हो, अच्छी लगी हो, फाड़ू लगी हो, तो सब्सक्राइब के बटन को ऐसा मसल दो ताकि मेरे सब्सक्राइबर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए और मैं आपके लिए रिव्यू यूनिट्स हाथ में लेके आ सका हूँ।